यूपी में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी बयानबाजी तेज हो गई है। गृह मंत्री Amit Shah ने जालौन में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए विरोधियों पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि विपक्ष राम मंदिर का निर्माण नहीं चाहता। Akhilesh यादव बस इसी इंतजार में हैं कि उनकी सरकार बने और राम मंदिर का निर्माण रोक दिया जाए। यही नहीं, शाह ने कहा कि सपा सरकार ने ही कारसेवकों पर गोलियां चलाई थी, लेकिन राम मंदिर निर्माण का काम कोई नहीं रोक सकता। राम मंदिर बनकर रहेगा। तो लगातार ताबड़तोड़ दौरे तमाम नेताओं के देखने को मिल रहे हैं।
बाबूजी कल्याण सिंह की सरकार किसने गिराई थी? किसने गिराई थी? कार सेवकों पर डंडा किसने चलाया था? अब उनको पसंद आएगा मंदिर बनेगा? उनको पसंद आएगा? वो तो राह देखकर ही बैठे हैं, शेख चल्ली के स्वप्न देखते हैं कि हमें यूपी की जनता चुन देगी और हम राम जन्मभूमि को बंद करा देंगे। अखिलेश बाबू, आप जानते नहीं हो यूपी की जनता को, जितना जोर लगाना है लगा दो, रामलला के मंदिर के काम को कोई नहीं रोक सकता मित्रों, कोई नहीं रोक। सालों से अयोध्या में प्रभु श्री राम का मंदिर बनता था, भाई बताओ बनता था क्या? जो मांग करते थे उस पर डंडे बरसाए जाते थे या नहीं बरसाए जाते थे? गोलियां चलाई गई या नहीं चलाई गई? किसने चलाई? जोर से बोलो, किसने चलाई? और आज दो हज़ार उन्नीस में आपने पूर्ण बहुमत दे दिया मोदी जी ने कि राम जन्मभूमि का शिलान्यास कर दिया।
जालौन की धरती पर Amit Shah ने दावा किया कि इस बार भाजपा तीन सौ पार सीटें जीतने जा रही है। साथ ही उन्होंने सपा, बसपा और कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि इस बार बुआ बबुआ का सूपड़ा साफ होने जा रहा है।
सपा के राज में तीन ही पी थे, परिवारवाद, पक्षपात और पलायन करने वाला। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में लोग परेशानी से, गुंडों के डर से पलायन करते थे। आज मैं कहता हूं, किसी भी किसी भी माफिया की हिम्मत है आपको परेशान करने की?
जोर से बताओ है क्या? और जोर से बताओ है क्या? मित्रों, पलायन करने वाले पलायन कर गए हैं। अभी अपने अखिलेश बाबू है ना, अखिलेश बाबू बहुत गुस्सा है। आपको मालूम है क्यों गुस्सा है? मालूम है? दो कारण है। मोदी जी ने ट्रिपल तलाक समाप्त कर दिया। बोलिए, मुझे बताइए, अच्छा किया या बुरा किया? अखिलेश बाबू विरोध कर रहे हैं। क्यों अखिलेश बाबू? तलाक से आपका क्या लेन देन है? मित्रों, मुस्लिम महिलाओं को न्याय देने का काम हमारे नेता नरेंद्र मोदी जी ने किया है, हमारे नेता नरेंद्र।